षड दर्शन। षड दर्शन होता क्या है? षड दर्शन किसे कहा जाता है? दर्शन शब्द का अर्थ क्या होता है? वैदिक सभ्यता के अंतर्गत बहुत सारे ग्रंथ लिखे गए, वेद लिखे गए। वेद के बाद उन्हें समझने के लिए अनेक अनेक ग्रंथों की रचना की गई। उन ग्रंथों के आधार पर कुछ तार्किक ग्रंथ और ज्ञानमार्गी तर्कों की रच, ग्रंथों की रचना की गई, जैसे कि उपनिषद है। उसके पश्चात इन ग्रंथों में जो विचार थे, उन विचारों के आधार पर प्रत्येक व्यक्ति या ये हम ये कहें कि दार्शनिक द्वारा अपने अपने विचार व्यक्त किए गए और अपने सिद्धांत बनाए गए। तो हम देखते हैं षड दर्शन क्या होता है। वैदिक दर्शनों में जो छह दर्शन हैं, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध हैं और प्राचीन हैं, ये छह दर्शन हैं न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, मीमांसा और वेदांत या उत्तर मीमांसा। इन्हें हम देखें उससे पहले यह देखना जरूरी है कि दर्शन शब्द का अर्थ होता क्या है। भारतीय संदर्भ में दर्शन उस विधा को कहा जाता है जिससे तत्व का ज्ञान हो सके। तत्व अर्थात वह परम शक्ति जिससे इस संसार का संचालन होता हो। उस परमकर्ता या उस परम ऊर्जा या उस परम शक्ति को जानने के लिए कई विद्वानों ने अपने अपने स्तर पर चिंतन किया और अलग अलग सिद्धांत बताए और इनसे ही अलग अलग दर्शनों का प्रादुर्भाव हुआ है। असल में ये सभी जो दर्शन हैं उन अलग अलग नदियों के समान है जो अलग अलग जगह से भिन्न प्रकार के रास्तों से निकलकर एकमात्र महासागर में समाहित हो जाती है। उसी प्रकार सभी दर्शन का चिंतन भी उसी अंतिम सत्ता पर आकर ठहर जाता है। यदि हम बात करें सांख्य दर्शन की, तो छह दर्शनों के अंतर्गत सांख्य दर्शन आता है। दर्शन तो और भी हुए भारत में, जैसे जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन, चार्वाक दर्शन या अन्य संप्रदाय हुए, किंतु हम अभी इन छह दर्शनों की बात करते हैं और छह में हम सांख्य दर्शन को देखते हैं। भारतीय दर्शन के जो छह प्रकार हैं उनमें से सांख्य भी एक दर्शन है जो प्राचीन काल में अत्यंत लोकप्रिय था। इसकी स्थापना करने वाले मूल व्यक्ति कपिल को माना जाता है। अगर इसके काल की या रचना की बात करें, क्योंकि इसमें कुछ ग्रंथ भी है और यह एक दर्शन है जो कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित किया गया था। सांख्य दर्शन के जो शास्त्र हैं उनकी शिक्षा गौतम buddha ने भी ली थी। हम पढ़ते हैं कि गौतम buddha द्वारा भी जब वह घर छोड़कर गए थे तो उन्होंने सांख्य दर्शन की शिक्षा अपने गुरु से ली थी। उसके बाद उन्होंने फिर अलग अलग शिक्षाएँ अलग अलग जगह पर ली थी। वहीं यदि बात करें हम सांख्य का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, सांख्य संबंधी या विश्लेषण इसका शाब्दिक अर्थ है। इसकी सबसे जो प्रमुख धारणा है वह है सृष्टि के प्रकृति रूप से बनी है। यहाँ प्रकृति अर्थात पंच महाभूतों से बनी जड़ है और पुरुष जीवात्मा चेतन है। पुरुष अर्थात जीवात्मा चेतन है।
मतलब कि प्रकृति जड़ और पुरुष चेतन से यह संसार बना है। महाभारत में जो दार्शनिक विचार हमें मिलते हैं, उनकी जो पृष्ठभूमि है, उसमें सांख्य शास्त्र का महत्वपूर्ण स्थान है। शांति पर्व के कई स्थलों पर सांख्य दर्शन के विचारों का बड़े काव्यम और रोचक ढंग से उल्लेख किया गया है। सांख्य दर्शन का प्रभाव गीता में प्रतिपादित दार्शनिक पृष्ठभूमि पर भी पर्याप्त रूप से विद्यमान है। यदि हम गीता की बात करें तो गीता में जो श्लोक हैं या जो उपदेश दिए गए हैं, उनमें भी हमें सांख्य दर्शन की झलक दिखाई देती है। सांख्य दर्शन की सबसे बड़ी बात यह है कि ये इस सृष्टि की उत्पत्ति भगवान से नहीं मानता, बल्कि इसे एक विकासात्मक प्रक्रिया के रूप में समझा गया है। इसके कुछ अलग-अलग सिद्धांत भी बताए गए हैं। यदि हम सिद्धांतों की बात करें तो सिद्धांत में जैसे ये ब्रह्मा या आत्मा को ही जगत का मूल मानता है। जड़ प्रकृति, सत्व, रज एवं तमस, ये तीन गुण हैं। इनकी साम्यावस्था का नाम ही संसार है। अर्थात सत्व यदि हम देखें तो ज्ञान, शक्ति और शालीनता से संबंधित है। यदि हम रजस या रजोगुण की बात करें तो इसका संबंध उत्साह से है, इसे उत्साह कहा जाता है। एवं जो तमस है या तमो है या तम है, तमस गुण है, यह अज्ञानता और क्रोध का प्रतीक है। इसमें यदि हम देखें तो इनकी साम्यावस्था का नाम और संपूर्ण विश्व का त्रिणात्मक प्रकृति का वास्तविक परिणाम मानता है। इसके कुछ तत्व हैं, चौबीस तत्व बताए गए हैं, जिनमें यदि हम बात करें तो सांख्य दर्शन के तत्वों में आत्मा, पुरुष, जिसे हम देखते हैं अभी हमने कहा, तत्व यानी प्रकृति, इन दोनों से मिलकर ही संसार बना है। अंतःकरण अर्थात सोचने की जो क्षमता है हमारी, उसके अंतर्गत तीन तत्व शामिल है, जैसे मन, बुद्धि और अहंकार। ये पांच ज्ञानेंद्रियां हैं। ज्ञानेंद्रियां वे हैं जिनसे ज्ञान होता है, जैसे कि नासिका अर्थात नाक, जिह्वा यानी जुबान, नेत्र, त्वचा और कर्ण। नेत्र यानी कि आंखें, त्वचा यानी कि हमारी जो त्वचा है वो, और कर्ण अर्थात कान, जिनसे कि हमें कुछ होने का आभास होता है, सुनाई देता है, दिखाई देता है, जिसे हम महसूस करते हैं, इन्हें हम ज्ञानेंद्रियां कहते हैं। पांच कर्मेंद्रियां बताई गई हैं, जैसे कि पाद, हस्त, उपस्थ, पायु और वाक। इसके अंतर्गत जो पाद है, पाद का अर्थ पैर होता है, हस्त अर्थात हाथ होता है, उपस्थ अर्थात लिंग होता है, और पायु अर्थात जो गुदा है वह होता है, और वाक अर्थात मुख जिससे हम बोलते हैं। यह हमारी कर्मेंद्रियां जो कार्य का कार्य करती हैं।
पांच तन्मात्राएं भी हैं जैसे जिन्हें हम संवेदी विषय से संबंधित है, जैसे कि गंध, रस, रूप, स्पर्श और शब्द। ये संवेदी विषय है जिनसे कि हमारे अंतर मन में कुछ हलचल होती है या महसूस होता है। जैसे कि गंध हम सूंघते हैं, रस हम उसका आनंद लेते हैं, रूप जिसे देखकर कुछ भाव उत्पन्न होता है, स्पर्श करने से भी भाव उत्पन्न होता है और शब्द सुनकर भी हमें कुछ भाव, अर्थात ये संवेदी अंग जो भावनाओं से संबंधित है। वहीं पांच महाभूतों की भी बात की गई है, जिसमें पृथ्वी, जल, आकाश, वायु और अग्नि शामिल किया जाता है। ये सांख्य दर्शन की शिक्षाएं हैं और उनके जो बताए गए तत्व है। इनमें एक सिद्धांत है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है और जिसका पालन सांख्य दर्शन के लोगों द्वारा किया जाता है, जिसे महत्वता को स्वीकार किया गया, जिसे सत्कार्यवाद। सत्कार्यवाद सांख्य दर्शन का मूल आधार है। सत्कार्यवाद इस सिद्धांत के अनुसार बिना कारण के कार्य की उत्पत्ति नहीं हो सकती। अर्थात कि अगर कोई कार्य प्रकृति में घटित हो रहा है, कोई घटना प्रकृति में घटित हो रही है, तो उसका कोई न कोई तो कारण होगा। बिना कारण के कोई भी घटना संभव नहीं है। यह उस सिद्धांत के अनुसार ही है जो हम गौतम बुद्ध को जो सिद्धांत कार्य कारणवाद सिद्धांत, वहीं जैन दर्शन में भी हमें इसकी झलक दिखाई देती है। वह यहीं से हम कह सकते हैं कि इसका जो मूल है वो यहीं से है। सिद्धांत के बिना कार्य की उत्पत्ति हो ही नहीं सकती। कार्य अपनी उत्पत्ति के पूर्व कारण में विद्यमान होता है। कार्य अपने कारण का सार है। सत्कार्यवाद के दो भाग है, जैसे कि परिणामवाद तथा विवर्तवाद। परिणामवाद जो है, इससे तात्पर्य है कि कारण व्यस वास्तविक रूप में कार्य में परिवर्तित हो जाता है, जैसे तिल तेल में, दूध दही में परिवर्तित हो जाता है। इसी प्रकार से जो कार्य होता है वह कारण में परिवर्तित हो जाता है, दूध दही में बदल जाता है। जैसे रस्सी में सर्प सांप का होना एक वास्तविक न होकर आभास मात्र होता है। यह अर्थ होता है विवर्तवाद। विवर्तवाद के अनुसार परिवर्तन वास्तविक न होकर आभास मात्र होता है। सांख्य दर्शन के दो ही मौलिक ग्रंथ उपलब्ध है, सांख्य प्रवचन सूत्र और सांख्य कारिका। इस तरह से सांख्य दर्शन का भारतीय दार्शनिक व्यवस्था में बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान है। कई विद्वानों के साथ महावीर और बुद्ध की शिक्षाओं में सांख्य दर्शन की शिक्षा को देखा जा सकता है। आगे देखेंगे न्याय दर्शन को। धन्यवाद।